आज हम बनाने वाले हैं थॉर का Mjölnir इस तरीके का वेस्ट मटेरियल से। तो आइए बनाते हैं। हमें थॉर का Mjölnir बनाने के लिए मटेरियल्स रिक्वायर्ड हैं। एक वाइट पेपर, एक इरेजर, एक वेस्ट रिफिल, एक स्केच, एक पेंसिल, सीजर्स, एक ग्लू, एक स्केल, एक रफ कॉपी का कवर, वाटर कलर्स और ब्रश। हमने इस वेस्ट पेपर में से मैच बॉक्स के साइज़ के चार पीस काट लिए हैं। अब हमें इसके चारों तरफ़ ऐसे लाइन बना लेनी है। अब हमें इसके चारों कॉर्नर काट लेने हैं। अब हमें इसके अपोजिट साइड कॉर्नर पे ग्लू लगानी है। अब हमें इसके कॉर्नर्स को चिपका देना है। अब हमें इसके साइज़ का एक पेपर काटना है जो जो इस पे फिट आ जाए। अब हमें 2.2 सेंटीमीटर के साइज़ का एक स्क्वायर पीस काटना है। अब हमें इस स्क्वायर के पीस को इस वाले स्क्वायर के पीस के सेंटर में चिपकाना है। कॉर्नर्स पे इन वाले पीसेस की तरह लाइंस बना लेनी है। अब हमें इन्हें काट लेना है। अब हमें इन पीसेस पे इस वाले पीस को चिपका लेना है। ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब हमें सेम ऐसे ही इसकी दूसरी साइड भी चिपकाना है। अब आपको इसकी तरह दोनों तरफ़ से चिपका लेना है। अब आपको ट्रायंगुलर शेप के पेपर से इन होल्स को ढक देना है। हमने इसका बेसिक पोर्शन तैयार कर लिया है। अब हम बनाएँगे इसका हैंडल। हमने ले लिया है ये 7.7 सेंटीमीटर का पेपर। अब हम इस बॉल पॉइंट पेन की रिफिल से इसे रोल करेंगे। अब हम इसे ऐसे रोल कर लेंगे पूरा। अब हमें इस पे लगा लेनी है ग्लू इसके एंड पे और फिर इसे चिपका लेना है। अब हमें इसे ऐसे चिपका लेना है। इतने ये स्टिक हो, इतने हम 1.5 सेंटीमीटर ब्रेथ और 15 सेंटीमीटर लेंथ वाली एक स्ट्रिप काट लेंगे। हम इस स्ट्रिप को सेंटर में से एक बार फोल्ड कर लेंगे। हमको इसे इस तरीके से पेस्ट कर लेना है। अब हमें इस स्ट्रिप को इस पे पेस्ट कर देना है। ये हमने इसे इस तरीके से चिपका लिया है। अब हमने एक सर्कल काट लिया है और हम इसे यहाँ पे चिपका लेंगे। ये हमने इसे चिपका लिया है। अब हम इस वाले सर्कल से बड़े एक और सर्कल बनाएँगे और उसे काट के चिपका देंगे। ये हमने सर्कल काट लिया है और अब हम इसके सेंटर पे चिपका देंगे। अब हमने इसे इस पे ऐसे चिपका लिया है और अब हम करेंगे इस पे पेंट। हमारा ग्ले कलर रेडी हो गया है और अब हम इस पे पेंट करेंगे। हमने इस पे कलर कर लिया है, अब हम इसे फिनिशिंग टचेस देंगे।
ये हमारा थॉर का हैमर मतलब म्योलेजियर बन चुका है। तो आपको कैसा लगा है थॉर का म्योलेजियर, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। Thank you.